हे गाईज वेलकाम टो इंडिया इंडियाल टाच मेरे नभी देवासिस और आज याने के 27 एप्रिल को चैना के अंदर मीवाई 12 लॉंच हो गया है और किस-किस फोन्स में हमें देखने को मिलेगा और इंडिया में कब तक हमें देखने को मिल सकता है इसके रिगार्डिंग मैं एक वीडियो वना चुका हूं तो अगर आप जानना चाहते हैं तो उस वीडियो को जाके आप एक बार देख लीजिएगा आई बैटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक आप लोग को मिल जाएगा तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे इस MIUI 12 क के फिचर्स के बार में तो अगर आप कोई भी शौमी रेडमी या फिर फोको का फोन यूज करते हैं तो आप सब को पता होगा कि जो भी नया MIUI का वर्जन आता है हमेशा किसी एक चीज के ओपर वो लोग पर्टिकुलर ली काफी ज़्यादा फूकस करते हैं MIUI 10 में उन पर्ट्रेट मोड यानि कि अगर आपके पास कोई पूराना फोन है तो एकी कैमरा से आप पॉर्ट्रेट मूड वो काफी अच्छा पोर्टरेट शाट्स क्लिक कर सकता हैं जो एक दोर्फी काफी अच्छा हुआ था उन लोगों के लिए जो पूराना फून बगरा इस्तमाल करते थे इसके बाद मीवाई 11 ने 11 जब आया उन लोगों ने फोकस किया बैटरी को बैटरी से रिलेटेड की हम लोग अल्ट्रा पार से बिंग मूड बगरा देंगे इंडिया में नहीं आया वो अपडेट यह अलग बात है लेकिन उन लोगों ने यह चीज फोकस किया था और यही सबसे मेन हाइलाइट था मीवाई 11 के अंतर अब मीवाई 12 की बारी है और इस बार भी उन लोगों ने यहां पे दो चीजों के उपर काफी जड़ा फोकस किया है सबसे पहला है प्राइवेसी और दूसरा है एनिमेशन तो इन दो चीजों के उपर अगर आप देखेंगे तो दो चीजों के उपर उन लोग निया पे काफी जड़ा फोकस किया है प्राइवेसी और एनिमेशन को रिल लेके और मीवाई 12 के जो फीचर्स बगरा थे उसके र और सबस्काइब कर चुके हैं तो बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलेगा क्योंकि काफी और इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाला है और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबस्काइब के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए तो नया क्या या है सब से पहला चीज तो एनिमेशन स्क्वेट पर लोगोंने काफी ज़्यादा फूकस किया तो चाहे आप अगर मैं बात कर या पर कुछ कुछ एप्स का आइकन को लोगोंने या पर चेंज हमें देखने को मिलेगा साथ साथ एप्स के अंदर यानि कि कुछ कुछ एप्स के अंद अगर आप जैसे आपको उपन करेंगे तो उसमें अनिमेशन देखेगा साथ आप जैसे ही एप्लिकेशन से बाहर आते हैं उसमें भी एनिमेशन देखेगा तो इस चीज के ओपर या पर फोकस किया गया है इसके अलावा नोडिफिकेशन में पूरा का पूरा याप चेंज गया गया है और एक और जो मुझे काफी ज़्यादा पसंद आया कि नोडिफिकेशन की आइकेंस में भी आप लोगो नोडिफिकेशन देखने को मिलेगा जैसी के अगर आप लोग फ्लाइट मॉन करते हैं तो एक प्लेन का लोगो आएगा उपर से नीचे के तरफ तो इस त जो चेंजिस बगरा किया है वो जो एप्स के अंदर है यानि कि सिकूर्टी अप्स के अंदर या फिर गलरी बगरा के अंदर तो इसमें भी आप लोगों को काफी सारे ने ने फ्रांजिशन एफेक्ट्स एनिवेसंस देखने को मिलेगा तो उन लोगों ने इस चीज के उफ प्लेइश्टोर पे कभी अभी कुछ कुछ आप्स क्या करता है अगर आप कुछ नहीं करते हैं तो बेक्ग्राउंड में आपको नहीं मालूं कि वह कैमरा का परमिसन ले रहा है या फिर माइक का परमिसन ले रहा है और आप नहीं जानते हैं लेकिन फिर भी जो पीछे अग का परमिसन लेता है यानकि आप क्या बातचीत कर रहे हैं क्या कुछ चीज़े कर रहे हैं वो सब इसका access बगरा ले रहा है plus कुछ-कुछ आप्स ऐसा भी है जिसे location की ज़रूत नहीं है लेकिन फिर भी वो सब आप या पे location की पर्मिसन ले रहा है तो इन सारे एप्स को आप देह पाएंगे और अगर माल लेजिए कोई एप्स अपने ऊपन किया है for an example Facebook या पर में example दे रहा हूं सिर्फ तो Facebook अगर आप माल लेजिए उपन कर चुका है Facebook आपका recent मेनु में ऊपन है आप Facebook से बाहर आगे हैं लेकिन Facebook आपका भी फिलाल माइक या फिल कैमेरा या फिल लोकेशन बगरा ये आन है और किस एप में वो परमिसन ले रहा है ये भी आप चीजे देख पाएंगे प्लास हम लोग नहीं जानते हैं कि जैसे मैं आप लोग को कहा कि कुछ-कुछ एपस बेक्डाउंड में चलता रहता है परमिसन बगरा भी लेता है तो उन सारे एपस ने पिछले टाइम कौन-कौन सा परमिसन लिया कॉंटक्स का परमिसन किसी ने लिया लोकेशन का परमिसन किसी ने लिया तो ये सब चीजे जो है आप देख पाएंगे मोनिटर कर पाएंगे और अगर इसमें AI भी एड कियागे है अगर माल जी कोई ऐसा एप है फोटो एडिटार है वो आपकी सब कुछ परमिसन ले रहा है आपकी फोटो एडिटार है लेकिन फिर भी उसमें कोई कैमरा का लाइब फोटोज बगर आप नहीं क्लिक कर सकता है लेकिन फिर भी आप नहीं जानते हैं लेकिन फिर भी माल जी आगर वो कैमरा की परमिसन ले है आपके फोन में जो भी कॉंटाक्ट से उन सब का परमिसल ले रहा है तो यह मोनिटर करेगा और आपको यह इनफॉर्म करेंगा कि यह जो पर्टिबलर एप है यह आपका यह चीज़े कर रहा है तो वह आटमेटिकली उस आपको हाई इस जोन पर डाल देगा और आपको फोर्स करेगा उस आपको अंस्टल करने के लिए तो यह एक काफी अच्छा फीचर है इसके अलबा हम लोगों ने देखा है कि कुछ-कुछ आप्स हम लोग चाहते हैं यूज करना लेकिन प्राइविसी के कारण हम लोग उस सारे आप्स को यूज नहीं करना चाहते हैं जैसे कि ट्रू कॉलार हो गया ट्रू कॉलार एक काफी अच्छा अप्लिकेशन है अगर किसी का स्पाम कॉल आता है या फिर किसी का अगर ऐसे कॉल करता है पैसे लूटने के लिए तो हमें मालूम पढ़ जाता है क्योंकि बहुत सारे लोग और कर चुके हैं अब माल लीजिए ट्रू कॉलर क्या करता है कि आपके फोन का जो कॉंटक्स का पर्मिसन लेता है तो इस बैज़े से भी बहुत सारे लोग ट्रू कॉलर को नहीं यूज करता है लेकिन आप मीवाट्वल में एक अच्छा फीचर है कि आप एक वर्चुल आईड तरह जिस तरह से हम लोग टेंप मेल बगरा का इस्तमाल करता है बिल्कुल इसी तरह से ये काम करता है तो यह भी एक काफी अच्छा यानगी बहुत अच्छा फीचर है तो इस तरह की का जो एपस बगरा है आप आप मीवाट्व आने के बाद इन सारे अप्लिकेशन को भी आप इस्तमाल कर पाएंगे इसके बाद जो एक और इसी तरह की का फीचर आया है कि मैक्सिमाम लोगों ने मालीजिए को इसकी किसी फोन नंबर को स्पाम रिपोर्ट कर दिया है और अगर वोसी नंबर से आपको कॉल आता है तो फोन आपका ऑटोमेटिकली अंसर करेगा और कर देगा तो इस तरीके का फीचर्स यहां पर मीवाइ 12 के अंदर आया है और भी काफी सारे फीचर्स बगरा है जो कि आप होम डॉट मीवाइ डॉट कॉम पर जाके देख सकता है चेक आट कर सकता है जिकी लेकिन जो में फीचर्स बगरा था वो सब मैं आप लोग को अभी बता चुका हूँ तो अभी मीवाइ 12 को लेके आप क्या क्या राय है आप क्या क्या थॉट्स है आप निजी मुझी कमन करके बता सकते हैं और अगर आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा साथ साथ बैल ऐकन प्रस करना बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलेगा आप मुझी मेरी सोसिल मेंट प्लाटफों पर फॉलो कर सकता है इंस्टेग्राम ट्वीटर फीस कि सोसिल मेंट प्लाटफों पर फॉलो कर लिजीगा डिस्क्रिप्शन में लिंक है और अगर इसकी रिगार्डिंग और कोई सवाल बगरा है मीवाट 12 के रिगार्डिंग तो आप लीजी मुझी कमन करके पूछ सकते हैं मैं आपको उसका रिप्लाइब करूंगा आप लोग कर लोग और कर दो है और कर लोगरे को आपको आपको इसको अपको